राधे राधे, जय श्री कृष्णा। आज मैं आपको बैकुंठ चतुर्दशी की एक पौराणिक कहानी सुनाने जा रही हूँ। कहानी सुनने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और अगर आपको कहानी अच्छी लगे तो कमेंट बॉक्स में जय हो विष्णु भगवान की जरूर लिखें। धन्यवाद। बैकुंठ चतुर्दशी की पौराणिक कहानी इस प्रकार है। एक बार एक नगर में एक गरीब माँ बेटे रहते थे। माँ जंगल से लकड़ियाँ बीनकर लाती और शहर में बेचती थी और बेटा, जिसका नाम भोला था, वह गांव में लोगों की गायें चराता और बदले में जो उन्हें ग्वाली मिलती उसी से वो अपना घर चलाते थे। एक बार की बात है, भोला ने देखा कि एक गाय जो सुनहरे रंग की है वो गाय उनकी गायों के बीच में रहती है और चारा चरती है, लेकिन वो गाय कहाँ से आती है और कहाँ चली जाती है भोले को मालूम नहीं चलता था और ना ही उसे उस गाय की ग्वाली मिलती थी। तब एक दिन भोले ने इस बात का जिक्र अपनी माँ से किया। तब उसकी माँ ने कहा कि बेटा, संध्या के समय जब सभी गायें अपने अपने मालिक के पास चली जाती हैं तब तुम उस गाय के पीछे पीछे जाना और जब वो गाय अपने मालिक के घर में जाए तब उनसे ग्वाली मांग लाना। तब दूसरे दिन भोला ने ऐसा ही किया। दूसरे दिन संध्या के समय जब गायें अपने घर की ओर जाने लगी तब भोला सुनहरी गाय की पूंछ पकड़कर उसके साथ साथ जाने लगा। भोला को तो पता ही नहीं चला कि वो गाय जिसकी पूंछ पकड़कर वह जा रहा है वह बैकुंठ में पहुंच गई। वहां भगवान विष्णु विराजमान थे। तब भगवान विष्णु ने पूछा, अरे भाई, तुम कौन हो और यहाँ कैसे पहुँचे? तब भोला ने पूरी बात बताई कि आपकी गाय की पूंछ पकड़कर मैं यहाँ तक आया हूँ। मैं पिछले कई महीनों से आपकी गाय चरा रहा हूँ, लेकिन मुझे आपकी गाय की ग्वाली नहीं मिली। मैं ग्वाली लेने आया हूँ। भगवान विष्णु व माता लक्ष्मी को उसके भोलेपन पर बहुत हंसी आई। भगवान ने कहा कि मांगो, तुम्हें क्या चाहिए? तब भोला ने कहा कि मुझे मेरी मेहनत का पैसा चाहिए और ज़्यादा मुझे कुछ मांगना आता नहीं। तब भगवान विष्णु ने भोला को एक कढ़ाई दी। तब भगवान विष्णु ने कहा कि तुम वापस इसी गाय की पूंछ पकड़ करके जाना। भोला ने ऐसा ही किया। घर आने के बाद उसने कढ़ाई रसोई में रख दी। उसकी माँ ने कढ़ाई को मांज कर धोकर रख दिया। थोड़ी देर बाद जब उसकी माँ खाना बनाने के लिए रसोई में गई तो उसने देखा कि रसोई में तरह तरह के पकवान रखे हुए थे।
अब भोला और भोला की माँ समझ चुके थे कि यह सब कुछ भगवान विष्णु की कृपा से कढ़ाई में से बनकर व्यंजन आ रहे हैं। अब उनके घर में खाने की कमी नहीं रहने लगी। उनके घर एक मेहतरानी आती थी। भोला की माँ बचा हुआ खाना रोज मेहतरानी को देने लगी। वही मेहतरानी उसी नगर के राजा के यहाँ भी जाती थी। राजा के यहाँ से उसे रोज एक ठंडी रोटी मिलती थी। तब एक दिन मेहतरानी ने राजा की दासी से कहा कि मुझे आपके राजा से रोज एक ठंडी रोटी मिलती है, जबकि इसी नगर में एक गरीब माँ बेटे हैं, उनके घर से रोज मुझे लड्डू, बर्फ़ी, जलेबी, अनेक अच्छी अच्छी खाने की चीज़ें मिलती हैं। दासी ने यह बात राजा और रानी से कही। तब राजा और रानी ने मेहतरानी से पूरी बात पूछी। मेहतरानी ने पूरी बात बताई। राजा ने सिपाही भेजकर भोला व भोला की माँ को राज दरबार में बुलाया और पूरी बात जाननी चाहिए। तब भोला ने पूरी बात बताई। तब राजा ने कहा कि वो कढ़ाई तो राज दरबार में होनी चाहिए। तब भोला को राजा का हुक्म मानना पड़ा। कढ़ाई राज दरबार में जमा करा दी। जब राजा के रसोइये ने रसोई में कढ़ाई रखी तो उस कढ़ाई में से कुछ भी पकवान बनकर नहीं आए। राजा ने भोला को बुलवाया और कहा कि तुमने कढ़ाई बदल ली है, इस कढ़ाई में से तो कुछ भी खाने का सामान बनकर नहीं आया है। तब भोला ने कहा कि राजा जी, अगर आपको विश्वास नहीं है तो आप मेरे साथ इस कढ़ाई का चमत्कार मेरे घर पर देखें। फिर राजा अपने मंत्रियों के साथ भोला के घर आए। जैसे ही भोला ने अपने घर की रसोई में उस कढ़ाई को रखा तो वहाँ तरह तरह के व्यंजन बनकर आ गए। अब तो राजा को भी पूरा विश्वास हो गया। तब राजा ने पूरी नगर में ढिंडोरा पिटवाया कि सभी बैकुंठ चतुर्दशी का व्रत और स्नान करेंगे। तो हे विष्णु भगवान, जैसे आप उस भोला के ऊपर प्रसन्न हुए वैसे सबके ऊपर होना, कहने वाले को, सुनने वाले को और हुकारा भरने वाले को। घटती हो तो पूरी हो, पूरी हो तो परवान चढ़े, भूले बिसरे नाम तेरे भंडार में भरे। तो आज मैंने आपको बैकुंठ चतुर्दशी की एक पवित्र पौराणिक कहानी सुनाई। अगर आपको यह पसंद आती है तो अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके पुण्य कमाएं। धन्यवाद।